सफर में अब सोशल अड्डा का रुख करते हैं, जहां आज बात होगी दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग की, जो कि Gujarat के Surat में बनी है। साइज के मामले में अमेरिका की पेंटागन बिल्डिंग को पीछे छोड़ Surat डायमंड बोर्स ने यह तमगा हासिल किया था। करीब 2.5 महीने पहले इस विशाल बिल्डिंग का उद्घाटन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। हालांकि अब हालात ये हैं कि लोग इस बिल्डिंग को भूतिया बिल्डिंग कहने लगे हैं। दरअसल Surat के Khajod इलाके में बनी 9 टावर वाली इस बिल्डिंग में कुल 4,200 ऑफिस बने हैं, जो किसी कारणवश अब तक शुरू नहीं हो पाए हैं। सरकार के ड्रीम प्रोजेक्ट के रूप में बनाई गई इस बिल्डिंग के लिए Surat और मुंबई के डायमंड कारोबारियों ने एडवांस में बुकिंग की थी और उस बुकिंग के बाद ही यहां पर कंस्ट्रक्शन शुरू किया गया था। तकरीबन 4,000 करोड़ की लागत से यह हाईटेक बिल्डिंग तैयार भी हो गई, लेकिन एडवांस बुकिंग करवाने वाले डायमंड कारोबारियों ने अभी तक यहां अपने ऑफिस शुरू नहीं किए हैं। जानकारी के मुताबिक 4,200 ऑफिस में से महज 4 से 5 ऑफिस ही शुरू हो पाए हैं और यही वजह है कि दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग में इक्का दुक्का लोग ही नजर आते हैं, इसलिए इसे आसपास के लोग भूतिया बिल्डिंग कहने लगे हैं। इस बीच सूरत डायमंड बोर्स के चेयरमैन भी इस्तीफा देकर यहां से चले गए। हमारे सहयोगी संजय सिंह राठौर ने इस बिल्डिंग के नए चेयरमैन बने लालजी भाई पटेल समेत इलाके के कुछ लोगों से बात की और उनकी राय जानी।
सवाल है इस बिल्डिंग के असफल होने के। इस मामले पर बातचीत करेंगे। हाल ही में जो नियुक्त हुए हैं चेयरमैन है वहां के लालजी भाई, उनसे बात करें। लालजी भाई, ये जो बिल्डिंग है ये सफल क्यों नहीं हो पा रही, क्या वजह है और कितनी ऑफिस कितनी लागत से बनी, क्या कुछ आपके जरिए बताना चाहेंगे?
डायमंड बोर्स हमारे डायमंड के 4200 सभ्य मिलके हमने बनाया है। 4200 सभ्य ने पहले से इसने बुकिंग कराया है, टाइम टू टाइम पैसा दिया है, वो हिसाब से बिल्डिंग पूरा हुआ है। अब जो सफल होने की बात है वो यहाँ 25-50 ऑफिस शुरू होने से सफल नहीं होगा। 4200 ऑफिस है, इसमें से 10-15% એટલે 500-700 ऑफिस एक साथ शुरू था। खरीदने वाला भी आए, बेचने वाला भी आए और अलग अलग शेप के भी बाहर आए तो सफल हो सकता है। वो हिसाब से हमने यहाँ मैदरपरा में मीटिंग किया, बाद में फैंसी ग्रुप के साथ मीटिंग किया। अब आवती काल हम बॉम्बे जा रहे हैं। 18 तारीख को 3:30 बजे बॉम्बे में जो बुकिंग ऑफिस कराया है इसके साथ मीटिंग है। इसके साथ बात करके 500-700 ऑफिस की एक साथ शुरू हुए वो हिसाब से हम तारीख लेने वाले हैं।
Surat के लोग अलग अलग फील्ड से जुड़े हुए हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे कि दुनिया की सबसे बड़ी जो सूरत डायमंड बुर्स बिल्डिंग है उसको लेकर वो क्या कहते हैं, क्या मानते हैं इसको लेकर। क्या नाम है आपका?
नरेंद्र चौधरी।
नरेंद्र भाई, ये जो भूतिया बिल्डिंग कहा जाने लग गया सूरत डायमंड बुर्स को, इसको लेकर क्या कहेंगे?
हाँ, मुझे समझ नहीं आता हम कब से भूतों से डरने लग गए। ठीक है, अब देखो जितने मुंह उतनी बातें हैं। बाकी बात रही फ्लॉप की और सक्सेस की, तो आज अमिताभ बच्चन जी को देख लो, उनकी पहली फिल्म जंजीर फ्लॉप हुई थी और आज वो जो है भारत के टॉप मोस्ट एक्टर में से एक कहे जाते हैं। तो हो सकता है आज नहीं तो भविष्य में डायमंड बुर्ज का मतलब अच्छा उदय हो सकता है। अभी तो नई शुरुआत है इनकी, अभी अभी शुरू हुआ है, अभी तो समय आगे का देखना बाकी है। हो सकता है साल दो साल में अगर व्यापारी अच्छी मेहनत करें और लोग जागरूक हो तो ऑब्वियसली वहाँ सक्सेस मिल सकती है लोगों को।
ऑफिस चालू होने के बाद तुरंत उनका जो प्रेसिडेंट होता है वो इस्तीफा दे देता है। भाई आगे रीजन क्या है प्रेसिडेंट इस्तीफा दे रहा है? वो जान रहा है ना कि मैं सैनिक, मैं जो है कमांडेंट हूँ और मेरा सैनिक कार्य नहीं कर सकता, वो किसी तरह से अक्षम है। आज उनकी जो ऑफिसें खुली है उनका खर्चा दिन प्रतिदिन खर्चा उनका बढ़ रहा है, लेकिन आवक नहीं है। वो कब तक झेल सकते हैं? उन्होंने अपनी कैपेसिटी देख लिया, इसलिए वो बेचारे सब सारे ऑफिस बंद करके पलायन हो गए यहाँ से।
असफल की बात तो नहीं बोल ही सकते, क्योंकि अभी तो शुरुआत हुई है और किसी भी चीज की शुरुआत होती है, वो शुरुआत नींव डालते हैं किसी भी चीज का, तो उसकी शुरुआत संघर्षशील होती है। ये संघर्ष है, Surat के लिए भी संघर्ष है। धीरे धीरे व्यापारी उनका माइंडसेट करेंगे, बिजनेस में यहाँ तक आने की माइंडसेट करके आगे बढ़ाएंगे। मुझे लगता है कि असफल नहीं है और जो लोकवाहिका चल रही है लोगों के मुंह पे कि भूतिया हो गई और डायमंड बुर्ज चलने वाला नहीं है, तो वो सब मनगढ़ंत बात है, वो आगे बढ़ने वाली है, समय लगेगा, जरूर आगे बढ़ेगी।